Hello guys, welcome to the channel Digishala JEE NEET. आज का tricky question of the day है जो कि बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। जैसा कि हम लोग देख चुके हैं कि ये जो क्वेश्चन है इसके अंदर क्या दिया हुआ है। यहाँ पे बोलता है कि सॉल्यूट का जो मोल फ्रैक्शन है वो 0.1 दिया हुआ है। तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि सॉल्यूट का मोल फ्रैक्शन 0.1 है, ये दिया हुआ है। यहाँ पे टेम्परेचर मेंशन किया हुआ है। मोलैरिटी सॉल्यूशन का बोलता है मोलैलिटी के इक्वल है, मतलब यहां से हम लोगों को सेट करना होगा अपना जो भी क्वेश्चन का जो प्रीमाइस है वो यहां से सेट होगा कि जो मोलैरिटी है वो मोलैलिटी के बराबर है। तो ये मेरा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंडीशन है जिसको हम लोग बाद में इस्तेमाल करेंगे। सॉल्यूशन का डेंसिटी 2 ग्राम पर एमएल दिया हुआ है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा है। क्वेश्चन बोलता है मॉलिक्यूलर वेट का रेशियो बताना है, सॉल्यूट का और सॉल्वेंट का वेट का रेशियो बताना है। तो यहां पर देखिए तीन चीजें पता है, मोल मोल फ्रैक्शन पता है सॉल्यूट का, तो मोलारिटी मोलालिटी इक्वल है, ये हमारा इंपॉर्टेंट कंडीशन है। और तीसरा चीज की डेंसिटी यहाँ पे बराबर है। तो ये तीन चीज दिया है, इन तीनों को कैसे इस्तेमाल किया जाए कि हम लोग बहुत आराम से जो है वो मॉलिक्यूलर वेट के रेशियो को निकाल सकें। तो सबसे पहले समझना क्या है, देखिए हम लोग थोड़ा सा आसानी के लिए बार बार लिखना ना पड़े तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग यहाँ पे मान लेंगे कि सॉल्यूट का जो है ना उसको हम बी से रिप्रेजेंट कर रहे हैं और सॉल्वेंट को हम लोग ए से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। और सॉल्यूट का जो मोल मोलर वेट है, जो मॉलिक्यूलर वेट है उसको हम लोग एक्स मान रहे हैं और मोलर वेट जो सॉल्वेंट है मतलब जो ए है उसको हम लोग वाई मान रहे हैं। अब हम लोग स्टार्ट यहां से करेंगे। जो मोल फ्रैक्शन 0.1 दिया हुआ है, है ना, 0.1 मोल फ्रैक्शन का मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि जिसका मोल फ्रैक्शन 0.1 है उसका 0.1 मोल होगा, मतलब सॉल्यूट का मोल कितना होगा 0.1, और कितने मोल सॉल्यूशन में, तो 1 मोल ऑफ सॉल्यूशन में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ये डेफिनेशन है इसका। और जहां पे भी कॉन्सेंट्रेशन का इस तरह का क्वेश्चन आता है जहां पे मोल फ्रैक्शन दे, मोलारिटी में जाना है, मोलालिटी में जाना है, सबसे पहले एक का डेफिनेशन लिखिए। तो 0.1 मोल फ्रैक्शन का डेफिनेशन हमने लिख दिया। क्या लिख दिया डेफिनेशन की 0.1 mole of solute present in 1 litre 1 mole of solution. तो यहां से 1 मोल। अब इससे क्या क्या पता चल गया, तो सोचिए अगर सॉल्वेंट हमारे पास 0.1 है, सॉल्यूशन अगर 1 है, तो सॉल्वेंट सोचिए यहाँ पे सॉल्यूट अगर मान लेते हैं 0.1 है, ठीक है, सॉल्यूट कितना है 0.1 मोल, तो सॉल्यूशन टोटल कितना है 1 मोल। तो इसका मतलब क्या है कि जो सॉल्वेंट है वो कितना हो जाएगा, बहुत ही आसान चीज है, 1 में से इसको माइनस कर देंगे तो कितना हो जाएगा 0.9 मोल आ जाएगा। अब सोचिए अगर मोल पता है तो मास निकल सकता है, तो अगर हम टोटल मास निकालने की अगर सोचें अगर, तो सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट दोनों के मास को जोड़ना पड़ेगा। तो सोचिए टोटल मास ऑफ सॉल्यूशन कितना आएगा, तो हम लोग क्या करेंगे, इसके मोल को इसके मोलर वेट जो कि हमने एक्स माना है तो एक्स से मल्टीप्लाई किए, और इसके मोल को इसके मोलर वेट जो कि हमने वाई माना इससे हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे। बिल्कुल क्लियर है। यहाँ पर यूनिट हमने लिखा है ये ग्राम है, ठीक है। थोड़ा सा हैंडराइटिंग मेरा कभी कभी जो है हड़प्पन स्टाइल में होता है जो किसी को नहीं पता चल पाया आज तक, तो मैं भी कभी कभी ऐसा लिखता हूँ जिससे पता ना चल पाए।
तो थोड़ा सा उसके लिए मतलब यहाँ पर आपको समझना पड़ेगा, थोड़ा सा ध्यान लगा के समझना पड़ेगा। तो 0.1 point one into x plus zero point nine into y, ये हमारा ग्राम में मास आ गया। किसका मास है? सॉल्यूशन का। अब देखिए डेंसिटी दिया हुआ है, अब हम लोग यहाँ से वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन निकालेंगे। ये क्यों निकाल रहे हैं इसका चीज आपको पता चलेगा यहां से। देखिए इसका पता चलेगा यहां से, ये क्वेश्चन में दिया है मोलारिटी और मोलालिटी दोनों क्या है, बराबर है। अब मोलारिटी का फॉर्मूला क्या है, तो मोलारिटी का फॉर्मूला होता है मोल्स ऑफ सॉल्यूट बटा में वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, और वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन किसमें लेना होता है, लीटर में लेना होता है। अगर ये लीटर में नहीं एमएल में है तो हमें पता है कि थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो वही थाउजेंड यहाँ पे पहुंच जाता है। तो ये मोलारिटी है, और मोलारिटी में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे क्या चाहिए, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन चाहिए। तो हमने क्या किया, देखिए हमारे पास डेंसिटी सॉल्यूशन का पता है, हम लोगों ने मास ऑफ सॉल्यूशन निकाल लिया यहां से एक्स और वाई के टर्म में। तो वॉल्यूम के डेंसिटी इज इक्वल टू क्या लिखते हैं हम लोग, मास बाई वॉल्यूम, ठीक है। तो यहां से वॉल्यूम निकाले तो मास बाई डेंसिटी कर लेंगे, और मास बाई डेंसिटी करेंगे वॉल्यूम, तो यहां से आपका ये वाला आंसर यहाँ पे वॉल्यूम आएगा जो कि मास और बटा में डेंसिटी हो गया, तो इतना आ गया। इसको हम लोग यहाँ पे पुट कर देंगे। अब मोलालिटी जो कि बराबर है, तो मोलारिटी कितना, मोलालिटी कितना है, तो 0.1 दिया हुआ है, ठीक है, बहुत आराम से क्लियर है। मोलालिटी कितना हो जाएगा, मोलालिटी मतलब होता है मोल्स ऑफ सॉल्यूट बट हमें क्या होता है, मास ऑफ सॉल्वेंट होता है। सॉल्वेंट क्या है यहाँ पर, सॉल्वेंट है मेरा ए। देखिए सॉल्वेंट क्या है मेरा, ये वाला ए मेरा सॉल्वेंट है जिसका मोलर मास दिया हुआ है वाई। तो कितना मोल था इसका, 0.9, तो सॉल्वेंट का मास कितना होगा, 0.9 इंटू वाई हो जाएगा। तो इस चीज को हम लोग यहाँ पे पुट कर देंगे और थाउजेंड से मल्टीप्लाई, क्योंकि ये चूंकि ग्राम में है और हमें केजी में चाहिए होता है, तो ग्राम को केजी में ले जाने के लिए थाउजेंड से डिवाइड करेंगे, वही ऊपर आएगा। अब ये बहुत ही बेसिक यहाँ पर कैलकुलेशन है, आप देख सकते हैं। मतलब आप जैसे जो होशियार विद्यार्थी हैं बहुत आराम से इस तरह के कैलकुलेशंस को डील कर लेंगे। अगर इसको थोड़ा बहुत सॉल्व करें, अगर हम लोग डेसिमल वगैरह को हटाएं और अच्छे से सॉल्व करें, तो 18y plus a equal to x plus nine y, nine को इधर लाएंगे, nine y is equal to x आएगा, तो एक्स इज टू वाई का रेशियो कितना आएगा, नाइन इज टू वन आ जाएगा। और एक्स क्या है मेरा, वो सॉल्यूट का मास, वाई क्या है मेरा, सॉल्वेंट का मास। तो यही चीज यहां पर दिमाग में आपको रखना है। सो आंसर मेरा कितना आ जाता है, नाइन इज टू वन। तो इस चीज को मैं थोड़ा समराइज करना चाहता हूं। देखिए सबसे पहले आपको स्टार्ट कहां से करना है, मोल फ्रैक्शन से करना है। मोल फ्रैक्शन 0.1 है, वहां से स्टार्ट कीजिए। टोटल मास ऑफ सॉल्यूशन निकालिए, टोटल मास के लिए सॉल्यूट का मास, सॉल्वेंट का मास दोनों का निकाल के जोड़ दीजिए। वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन निकालिए डेंसिटी के मदद से। फिर मोलारिटी, मोलालिटी जो इक्वल दिया हुआ है कंडीशन यहाँ पर, जो सबसे स्टार्टिंग में मैंने बताया था यही हमारा मेन कंडीशन है, इसको हम लोग बराबर करेंगे। मोलारिटी का डेफिनेशन मतलब जो फॉर्मूला है मोल्स ऑफ सॉल्यूट बटा में वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, और इन टू थाउजेंड क्यों, चूंकि एमएल में है। मोलालिटी क्या है, मोल्स ऑफ सॉल्यूट बटा में मास ऑफ सॉल्वेंट है यहाँ पे इन टू थाउजेंड क्योंकि ग्राम में। सॉल्व करेंगे आंसर आ जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं आपको एक्सप्लेनेशन काफी पसंद आया होगा, और अगर ये वीडियो पसंद में आता है तो आप इसको लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। So thank you guys and all the very best.